नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कोरोना वैक्सीन की रजिस्ट्रेशन जो हो रही है वो उसे कैसे करना है। बहुत सारे कैंडिडेट को नहीं पता होगा, तो मुझे लगा कि ये जानकारी आप सभी तक जो है ज़रूर बतानी चाहिए, साझा करनी चाहिए, क्योंकि जो है अभी जो सिचुएशन है उसके हिसाब से अगर बात करें तो जैसे ही बताया गया है कि एक जो है वह मई से आपकी जो है वह कोरोना वैक्सीन की रजिस्ट्रे जो अठारह प्लस वाले जितने भी हैं उनको धीरे धीरे जो है वह वैक्सीन लगना शुरू होगा। तो उसके लिए क्या किया गया है कि जो सरकार है उसकी तरफ से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की एक पोर्टल जो है ओपन की गई है, जिसे आप लोग रजिस्ट्रेशन कर पाओगे और तभी आप जो है यहाँ पे आपकी नंबर आएगी, फिर आप जो है वैक्सीन लगवा पाओगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन अगर नहीं करते हैं, अगर वो जाते हैं तो उनको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो आपका वैक्सीन होगा वो नहीं आपको लगाया जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन करवाना जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वही चीज़ हम आपको बताने वाले हैं। वैसे ये जो है अट्ठाईस अप्रैल से ही ये चालू हो चुका है, लेकिन मैं आपको आज बता रहा हूँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग भी कर सकते हैं। हालांकि हो सकती है एक मई 2021 से जो है आप सभी का जो है वो 18 प्लस वालों के वैक्सीनेशन स्टार्ट ना हो, क्योंकि एक दो दिन डिले हो सकती है। तो तमाम जानकारी आपको मिलेगा। 18 साल से ऊपर वाले कैंडिडेट कैसे जो है यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं कोविड वैक्सीन के लिए, और जो है रजिस्ट्रेशन जो है किस तरह से हो सकती है, तो वो स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगती है, क्या और कैसे करना, वो तमाम जानकारी आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ताकि आप भी अपने मोबाइल से ही रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल में। अब दोस्तों आप सभी एक वेबसाइट देख सकते हैं जिस पे मैं आ चुका हूँ। ये है self free registration dot CoWIN dot G O V dot in पे, ठीक है। तो ये इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड जो है यहाँ पे फैमिली वेलफेयर की तरफ से जो है यहाँ पे ये वेबसाइट जो है तैयार की गई है, जिसके ज़रिए हम लोग रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये टोल फ्री नंबर है, जिसे हेल्पलाइन नंबर भी हम कहते हैं। आप जो है यहाँ पे वन ज़ीरो सेवन फाइव पे जो है कॉल भी कर सकते हैं, दस बजे से लेके जो है छः बजे तक आपके वहाँ पे जो भी डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा जैसे ही आप इसे स्क्रॉल कीजिएगा। वैसे दोस्तों मैंने इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो पहले आप वीडियो देख लिए, जो पार्ट बाय पार्ट है, पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी ले लीजिए। आप अगर चाहें तो यहाँ से जो है आरोग्य सेतु पे क्लिक करके वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं, या आप जो है उमंग करके एक है उस पर भी आप कर सकते हैं, या यहाँ पे गेट ओ टी पी पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप गेट ओ टी पी पे क्लिक कीजिएगा तो आप जो है यहाँ पे इंटर योर मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जैसे ही मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा उसे आपको यहाँ पे जो है वह डाल देना है।
डालने के बाद जो है आप गेट ओटीपी पे जो है यहाँ पे क्लिक करिएगा तो आपका जो यहाँ पे यहाँ पे जो है ओटीपी सेंड हो जाएगा, उसे आपको यहाँ पे जो है दे देना है। यहाँ पे टाइमिंग जो है दो मिनट का चालू हो जाएगा, उससे पहले आपको देना है। तो मैं यहाँ पे जो है डाल दे रहा हूँ और उसके बाद जो है वेरीफाई प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि ये हो चुका है मेरा जो यहाँ पे। आप लोगों को कुछ इस तरह का जो इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है वह रजिस्टर्ड मोबाइल का जो है यहाँ पे ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक आप जैसे कीजिए तो आपका जो है यहाँ पे अलग पोर्टल पे ले जाएगा। मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले मैं बता दूं थोड़ी सी यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है, जैसे कि 18 से लेकर 44 वर्ष के लोगों ही अभी सिर्फ जो है रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, उसके लिए दिया गया। और कौन-कौन से कब कितने, उसका जो है पहली डोज जो है कब मिलेगी, दूसरी डोज आपको कितने दिनों के बाद मिलेगी, वो सब जानकारी आपको इस पर देखने को मिल जाएगी। तो जैसे ही आप फिर से ऊपर ही है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो रजिस्टर्ड मोबाइल है इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही आप जो है वह रजिस्टर्ड फॉर जो है वह वैक्सीनेशन के लिए जाइएगा और यहाँ पे आपको जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मांगी जाएगी, जैसे फ़ोटो आईडी प्रूफ, उसके बाद जो है photo ID number, name, gender, ठीक है, उसके बाद योर डेट ऑफ बर्थ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए सबसे पहले जो आपका फ़ोटो आईडी प्रूफ है उस पर जो है यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है अपना जो भी सिलेक्ट करना है, जैसे आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, पासपोर्ट, personal passbook, जो भी कोई है तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद जो आधार नंबर यहाँ पे मांगी जा रही है, जो भी आपका आधार नंबर होगा वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। उसके बाद जो है आपका आधार कार्ड में जो भी नाम है पूरा यहाँ पे आप लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो है नाम भी आप जो है लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिख चुका हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है वह अपना जेंडर चूज करना है आपको। तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट मेल है मेल या फीमेल है फीमेल या अदर है तो अदर से यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आप जो है डेट ऑफ बर्थ अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सब करने के बाद आपको क्या करना है, रजिस्टर्ड वाले पे जो आपको क्या करना है क्लिक कर देना है। क्लिक करने के साथ ही में आपका यहाँ पे जो है जो भी होगा वैलिड या इनवैलिड जो भी है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नाम जो भी कैंडिडेट का है तो यहाँ पे देख सकते हैं उनका आ जाएगा, यहाँ पे सारा डिटेल आ जाएगा उनका, ठीक है। और आईडी नंबर आपको ये मिल जाएगा यहाँ से। और ये जो है आपका देख सकते हैं जो आप यहाँ पे शेड्यूल है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से इस तरह से जो है आप क्लिक करके यहाँ पे अपना जो है जो भी आपको कुछ मिला है तो वो देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बस जो चीज़ें थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। अब यहाँ पे शेड्यूल नाउ पे जो है क्लिक करना है। शेड्यूल नाउ पे क्लिक करने के बाद जो है search by P I N number से चेक कर सकते हैं। तो इंटर योर पिन नंबर होगा, जो भी आपका पिन नंबर है तो उससे आपको जो है यानी सर्च कर लेना है, आपका एरिया का कोड जो भी है पिन नंबर वो यहाँ पे डाल के चेक कर लेना है। या आप जो है सर्च बाय डिस्ट्रिक्ट, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से है इस पर क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से भी यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं पिन नंबर से ही चेक कर रहा हूँ, आप सब देख सकते हैं मैंने यहाँ पे चेक किया तो यहाँ पे बता रहा है, ठीक है, जो सदर हॉस्पिटल है तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं, तो वहाँ पे फाइव प्लस का अभी जो है एज पैंतालीस प्लस का यहाँ पे दिया जा रहा है। तो जब भी अठारह प्लस का यहाँ पे शुरू होगा जो भी व्यक्ति हैं तो वो वहाँ पे जाके अपना वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। और भी डेट यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, ये जो यहाँ पे है एरो, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है वह अठारह प्लस वाले के लिए अभी कोई जो है वह वैक्सीनेशन सेंटर अवेलेबल नहीं है। तो जैसे ही ओपन होगी तो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो ये जानकारी आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।